Hey guys, welcome to the new vlog. I hope आप लोग बहुत बहुत अच्छे होंगे। सो गाइस, मैं तैयार हो गया हूँ, अभी जा रहा हूँ एक मीटिंग में। जो मीटिंग है मेरी वो जुहू में है, तो मैं सोचा क्यों ना आपको जुहू का जो Iskcon Temple है वो दिखा दिया जाए। Because guys, जो जुहू का Iskcon Temple है वो आप मान सकते हैं मुंबई का सबसे बड़ा और सबसे फेमस Iskcon Temple है। यहाँ पर गाइस जो भी लोग आते हैं बाहर से, लाइक कोई भी विजिटर्स हो गए या कोई फॉरेनर्स हो गए, वो इस Iskcon Temple में ज़रूर आते हैं because इतना ज़्यादा फेमस है गाइस। मुंबई दर्शन में ये भी एक आता है मुंबई का जुहू टेम्पल। गाइस वहाँ पर वीडियो लेना थोड़ा मना है, बट मैं ट्राई करूंगा जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके आपको वीडियो लेके इस ब्लॉग में दिखाऊं। तो गाइस जो भी हमारे चैनल पर नए जुड़े हैं प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिएगा ताकि आपको सारे वीडियोस टाइम टाइम मिलते रहे, आप एक भी वीडियो मिस ना करें। तो चलिए चलते हैं गाइस, कर लेते हैं मीटिंग, और मीटिंग करने के बाद चलते हैं मंदिर। आप लोग कहीं भी मत जाइएगा, बस साथ बने रहिए।
गाइस फाइनली बिल्डिंग के नीचे आ चुके हैं और चलते हैं बाहर। देखिए कैब भी हमारी आ चुकी है, कैब में बैठ जाते हैं अब। गाइस कैब में बैठ चुके हैं, अब चलते हैं बिल्डिंग से बाहर। ये देखिए बिल्डिंग से बाहर आ गए, अब चलते हैं मीटिंग, फिर वहाँ से मंदिर।
तुम कुछ बोल नहीं रहे थे तो लगा गाड़ी में अकेले हो। बोलते तो इतना बोलते हो, इतना बोलते हो, इतना बोलते हो, और नहीं बोलते तो ऐसा लगता है मौन व्रत हो।
ये बात है, और कुछ
और कुछ नहीं।
Anything else?
Anything else? No.
Guys meeting ख़त्म करने के बाद मंदिर आ चुके हैं हम लोग। देखिए iskcon लिखा हुआ आपको दिख रहा होगा। ये देखिए अब नज़दीक से आपको दिखा रहा हूँ कितना खूबसूरत लग रहा है। देखिए बाहर का व्यू गाइस, देखिए अंदर आ चुके हैं मंदिर के। अब पूरा चारों तरफ से आपको व्यू दिखा रहा हूँ मंदिर का। आप देखिए गाइस क्या खूबसूरत मंदिर है। मैं बोला था आपको कि ये मुंबई का सबसे बड़ा Iskcon Temple है। सो आप व्यू देखिए, चारों तरफ से व्यू मैं आपको दिखा रहा हूँ, क्या खूबसूरत लग रहा है मंदिर गाइस। देखिए आप लोग, ये देखिए, और थोड़ा नज़दीक से अब आपको दिखा रहा हूँ मंदिर का व्यू। देखिए ऊपर का भी व्यू आपको दिखा रहा हूँ। आप देखिए कितना खूबसूरत मंदिर है गाइस। चलिए आपको दूसरे साइड का व्यू दिखाते हैं अब। देखिए गाइस कृष्ण भगवान जी ने पूतना राक्षसी का वध किए थे। अब देखिए आगे एक कार डेमोन राक्षस है, उसका भी वध किए थे। अब देखिए तृणवर्ता राक्षस था, उसका भी वध किए थे कृष्ण भगवान जी ने।
देखिए गाइस, यशोदा जी ने जब कृष्ण भगवान को बोला था मुंह खोलने के लिए, तो उनका मुंह जब खुला तो देखा पूरा यूनिवर्स उनके मुंह में दिख गया। देखिए गाइस, कृष्ण भगवान जी का स्नान हो रहा है। देखिए कृष्ण भगवान जी ने जन्म लिया।
कृष्ण भगवान जी को वहाँ पर
वासुदेव जी कृष्ण भगवान को वृंदावन लेके जा रहे हैं। ये कृष्ण भगवान का बचपन का, ये देखिए बेबी कृष्णा। देखिए कृष्ण जी और बलराम जी गोपियों से मक्खन चुराते हुए। ये देखिए फिर से मक्खन चुराते हुए। यशोदा जी कृष्ण भगवान जी को प्यार करते हुए। देखिए अमला अर्जुन ट्री के पास कृष्ण भगवान जी। ये देखिए गोपाला कृष्णा रूप, कृष्ण भगवान जी को फल देते हुए। कृष्ण भगवान जी बकासुर राक्षस का वध कर रहे हैं। यशोदा जी कृष्ण भगवान जी को कपड़ा पहना रहे हैं। अगासुर राक्षस का वध करते हुए। कृष्ण भगवान जी खाना खाते हुए चरवाहों के साथ। कृष्ण भगवान जी गोवर्धन पर्वत के सामने।
क्या क्या हुआ था।
कृष्ण भगवान जी धनु का राक्षस का वध करते हुए।
कालिया नाग
देखिए कालिया नाग के ऊपर चढ़ के नृत्य करते हुए।
जहरीले नाग ने कृष्ण भगवान,
देखिए कृष्ण भगवान जी जंगल के आग को अपने मुंह में निगल लिए थे। कृष्ण भगवान जी चरवाहे सब जंगल छोड़ के जा रहे हैं।
ये कृष्ण भगवान जी के पास,
ये देखिए कृष्ण भगवान जी बांसुरी बजाते हुए।
और ये जब एक उंगली से
ये कृष्ण भगवान जी गांव को बचाने के लिए गोवर्धन पर्वत को अपने उंगली पे उठा लिए थे।
बहुत तेज हो रहा था।
ये देखिए कृष्ण भगवान जी ने त्रैवता कामसा का वध किया था। ये राधा कृष्णा का संगम। कृष्ण भगवान जी ने 16,100 राजकुमारियों को बचाया था और कृष्ण भगवान जी ने द्रौपदी को भी कैसे वस्त्र दिया था। देखिए कृष्ण भगवान जी और अर्जुन जी शंख बजा के महाभारत का आगाज़ करते हुए। ये देखिए कृष्ण भगवान जी उपदेश दे रहे हैं अर्जुन जी को।
मैं ही भगवान हूँ, मैं ही जन्म हूँ, मैं ही मरण हूँ, सब मैं ही हूँ।
देखिए गाइस, कृष्ण भगवान जी अर्जुन जी को समझाते हुए जब युद्ध चल रहा तब उनको पूरा ज्ञान दे रहे थे। देखिए यह है जगन्नाथ जी और यह है बालाजी।
ये देखिए कृष्ण भगवान जी का अलग अलग रूप सब मैं आपको दिखा रहा हूँ। देखिए कितना अच्छा लग रहा है भगवान जी का अलग अलग रूप। ये देखिए कृष्ण भगवान जी का नरसिंह भगवान जी के रूप में अवतार। ये देखिए कृष्ण भगवान जी अर्जुन जी को बता रहे हैं सब। गाइस देखिए कितना अच्छा लग रहा है। देखिए मंदिर का अंदर का व्यू, सब तरह तरह के अवतार कृष्ण भगवान जी के, बहुत ही अच्छा लग रहा है। ये देखिए चैतन्य महाप्रभु के रूप में कृष्ण भगवान जी। ये देखिए ब्रह्मा विष्णु महेश जी। ये गणपति बप्पा।
ये देखिए विष्णु जी आराम करते हुए। ये देखिए महादेव जी सारा विष पी गए थे पूरे संसार को बचाने के लिए। ये देखिए गाइस, ये मंदिर के अंदर ही छोटा सा बुक स्टॉल है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। देखिए सारे बुक्स आपको यहाँ मिल जाएंगे। कृष्ण भगवान जी के बारे में जितना ज़्यादा डिटेल्स में जानना है आप जान सकते हैं। भगवत गीता वगैरह सब कुछ यहाँ मिलेगा, हर एक भाषा में मिलेगा, ताकि हर लोग पढ़ सके और कृष्ण भगवान जी के बारे में पूरी अच्छी तरह से जान सके। जिनको जितना भी नॉलेज लेना है वो इन किताबों के ज़रिए ले सकते हैं। देखिए गाइस क्या खूबसूरत लग रहा है। अब पूरा मंदिर का व्यू आपको दिखा रहा हूँ गाइस। देखिए ऊपर से लेके नीचे हर तरफ से आपको मंदिर का व्यू पूरा अच्छे से दिखा रहा हूँ गाइस। आप देखिए मंदिर को कितना खूबसूरत, कितना शानदार तरीके से सजा हुआ है मंदिर गाइस। आप देखिए हर एक कोने कोने को मैं आपको दिखा रहा हूँ और कितना बड़ा मंदिर है आप देखिए गाइस। देखिए लोग कृष्ण भजन में एकदम मग्न है। सो कितना अच्छा माहौल लग रहा है मंदिर का। ये देखिए गाइस, मैं और एक साइड से मंदिर का व्यू दिखा रहा हूँ आपको। तो ये देखिए भजन चल रहा है, क्या शानदार नज़ारा है गाइस, मज़ा आ रहा है भजन सुन के। ये मंदिर में हमेशा ये भजन चलते रहता है, बहुत ही सुकून मिलता है। ये देखिए हम फाइनली कृष्ण भगवान जी को नज़दीक से हम देख रहे हैं। जय श्री कृष्णा। देखिए गाइस, देखिए हरि बोल, श्री श्री राधा रास बिहारी जी की जय। ये देखिए मंदिर के अंदर ही महाप्रसादम का काउंटर है, मीनाक्षी प्रसाद ले रही है। ये देखिए गाइस, अब मंदिर के जो दूसरे साइड में जो बड़ा सा बुक स्टॉल है यहाँ पर मैं आपको वो दिखा रहा हूँ। देखिए सारे बुक्स यहाँ पर है गाइस। देखिए कितना बड़ा बुक स्टॉल है। अब देखिए गाइस बहुत ही बड़ा बुक स्टॉल है ये। ये देखिए ख़त्म ही नहीं हो रहा, इतना बड़ा बुक स्टॉल है। वो पहले जो दिखाया था मैंने वो मंदिर के अंदर थोड़ा सा बुक स्टॉल था, बट ये बुक स्टॉल देखिए गाइस कितना बड़ा बुक स्टॉल है। मैं चलते हुए आपको पूरा वीडियो बनाते हुए दिखा रहा हूँ बुक स्टॉल। देखिए, सोचिए कितना बड़ा मंदिर है ये। देखिए देखिए हर एक सामान कृष्ण भगवान जी से जुड़ा हुआ आपको मिलेगा। आप खुद वीडियो में देख पा रहे हैं, हर जगह कृष्ण भगवान जी की लीला यहाँ पर है। देखिए गौ माता, आपको यहाँ पर आके एकदम जन्नत की फील होगी गाइस। हरे कृष्णा।
ये देखिए कितनी अच्छी अच्छी मूर्तियाँ देखिए गाइस आप लोग, कितनी अच्छी अच्छी मूर्तियाँ बनी हुई हैं। ये कितना अच्छा लग रहा है। ये देखिए गाइस, अब जिनको कुछ मालाएं वगैरह, चूड़ियाँ वगैरह वो सब लेना है वो सब भी यहाँ मिलती हैं। देखिए बैग्स वगैरह जिसको चाहिए, जो भी मिलता है सब कृष्ण भगवान जी से जुड़ा हुआ है। देखिए कितनी सारे मूर्तियाँ, हर एक तरह की मूर्ति आपको मिलेगी यहाँ पर। देखिए हर एक चीज़ यहाँ मिलेगा गाइस, हर एक चीज़। देखिए कृष्ण भगवान जी का फोटोज़ वगैरह भी। ये देखिए गाइस कितनी अच्छी मूर्तियाँ बनी हुई हैं। ये भी कृष्ण भगवान जी के, देखिए आप कितने तरह तरह खूबसूरत खूबसूरत मूर्तियाँ गाइस। देखिए ये देखिए कपड़े भी यहाँ मिलते हैं। ये देखिए गाइस, ये मायापुर में सबसे बड़ा मंदिर बन रहा है, उसके लिए डोनेशन के लिए लोग बैठे हुए हैं। बहुत बड़ा, मतलब वर्ल्ड का नंबर 1 बिगेस्ट मंदिर बन रहा है। ये देखिए गाइस अंदर में पेस्ट्रीज वगैरह भी मिल रही हैं। अगर किसी को पैटीज वगैरह खाना हुआ है, पेस्ट्रीज वगैरह खाना हुआ तो उसका भी स्टॉल यहाँ पर है, देख लीजिए गाइस।
खाना है
क्या खाना है?
पनीर पैचीज।
पनीर पैटीज।
ये इतना सॉफ्ट क्यों है, क्रिस्पी क्यों नहीं है? तो क्रिस्पी करो ना।
सह लेंगे थोड़ा सा।
चलिए गाइस अब चलते हैं फूड काउंटर की तरफ और आपको पूरा फूड काउंटर का व्यू दिखाता हूँ मैं। ये देखिए हरे कृष्णा श्री श्री राधा रास बिहारी प्रसादम। ये देखिए सारे प्रसाद आपको यहाँ मिलेंगे। ये है कैश काउंटर, यहाँ पर आपको बिल करना पड़ता है, फिर आपको सारे प्रसाद आप ले सकते हैं। देखिए पीछे सब कुछ दिया हुआ, south Indian, Ekadashi special, sweets, तो सब कुछ यहाँ मिलता है गाइस। पीछे मेन्यू कार्ड है, आप वहाँ देख के जो भी कुछ ऑर्डर कर सकते हैं, सबका प्राइस दिया हुआ है। ये देखिए सारे स्वीट्स वगैरह मैं आपको दिखा रहा हूँ, सबके प्राइस लिखे हुए हैं। देखिए स्वीट्स के सबके प्राइस वहाँ भी लिखे हैं, स्वीट्स के ऊपर भी लिखे हुए हैं, सो किसी को कोई भी कन्फ्यूजन नहीं होगा। तो देखिए गाइस कितना अच्छा काउंटर है, फूड काउंटर। आपको हर एक चीज़ pure veg, no onion garlic, सब कुछ यहाँ मिलेगा गाइस। और इतना स्वादिष्ट, इतना टेस्टी। ये देखिए जूस सेंटर है, आपको अगर जूस पीना हो तो आप जूस भी यहाँ पी सकते हैं। मैंगो मिल्क शेक वगैरह सब कुछ यहाँ मिलता है। ये देखिए अब आपको अगर पानी पूरी खाना है तो वो भी खा सकते हैं आप। देखिए चाट का भी रेट यहाँ दिया हुआ है। तो गाइस हम लोगों ने ऑर्डर किया है डोसा, सो डोसा देखिए हमारा बन रहा है।
देखिए हमारा डोसा बन गया है, अब डोसा खा लेते हैं गाइस। अब बारी है हमारी स्वीट्स की।
खाओ ना,
कैसा है टेस्ट?
अच्छा है।
मजा आया। और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूं।
चाय पी रहे हो?
Iskcon का हर्बल टी बहुत टेस्टी है, ट्राई करोगी? नहीं,
मैं चाय नहीं पीती।
बॉर्नवीटा पीती हो तुम ना? Bournvita, mango shake. और क्या
देखिए गाइस यहाँ पर भी प्रसाद मिलता है और ये प्रसाद पहले कृष्ण भगवान जी को चढ़ाया जाता है, फिर सबको बांटा जाता है। हम लोग प्रसाद भी ले रहे हैं।
डोसा का खुशबू बहुत अच्छा आ रहा है। मैंने डोसा खा लिया है
खाई फिर भी, अभी डोसा खाई फिर भी खुशबू अच्छा आ रहा है।
क्योंकि पेट भरा है, मन नहीं, क्योंकि ये दिव्य है, पवित्र है, विदाउट अनियन गार्लिक.
तो ये घर के लिए पैक करके लेके जा रही हो अपने मम्मी के लिए?
Yes yes, क्योंकि कोई भी चीज़ ऐसे खाने को मिलता है तो मैं नहीं खाती हूँ, लेकिन मंदिर का चीज़ जो होता है वो एकदम दिव्य होता है, पवित्र होता है।
अच्छा।
उसको कितना भी मतलब देख के भी खुशी मिलता है। पेट तो भरा है, नहीं खाते रहो, नहीं पेट तो वही लिमिट है ना।
कितना भी खाओ, कितना भी खाते रहो। <laughs> अच्छा।
मेरा तो डिनर भी हो गया एक तरह से समझो तो, क्योंकि मैं तो रात को खाती भी नहीं हूँ।
अच्छा। हाँ।
मैंने जो स्नैक्स खाया है, this is my dinner.
अच्छा, और मतलब खाना नहीं है?
अब नहीं खाना मुझे कुछ भी, मैं तो रात को वैसे भी नहीं खाती,
मन नहीं भरा है? मन नहीं भरा है।
मन नहीं भरा। Yes, this is the reason, this is the fact, the food is pure pure pure. Guys, हमने कैब बुक कर लिया है और अब हम लोग घर के लिए निकल रहे हैं। See you.
Guys हम लोग कैब में बैठ चुके हैं और घर जा रहे हैं। बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है और ट्रैफिक भी बहुत ज़्यादा है। देखते हैं घर कब तक पहुंचते हैं। गाइस फाइनली अपने बिल्डिंग में पहुंच चुके हैं। अब देखिए फिंगरप्रिंट स्कैनर से गेट ओपन होगा। देखिए गेट ओपन हो गया। ये पहले नहीं था, अभी ये फिंगरप्रिंट स्कैनर आ गया है। इसके बिना आप अंदर नहीं जा सकते हैं। देखिए फाइनली लिफ्ट के पास पहुंच चुके हैं गाइस।
Hey guys, finally back home. रात के 10 बज गए और इतनी ज़्यादा ट्रैफिक और इतना ज़ोर से बारिश हो रहा था गाइस कि घर पहुंचने में 2.5 घंटे लग गए। चलिए फाइनली घर पहुंच गए। तो मुझे ब्लॉग को यही ख़त्म करना पड़ेगा। आप बताइएगा कमेंट में ब्लॉग आपको कैसा लगा। अगर ब्लॉग आपको अच्छा लगा हो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ऐसे ही अपना प्यार बनाए रखिए। फिर मिलते हैं दूसरे वीडियो के साथ, तब तक आप लोग अपना बहुत बहुत ख्याल रखिए। Good bye.